जोहार, मैं AnandKumar और आप देख रहे हैं Jan-Man Ki Baat। दोस्तों, jharkhand के एक नेताजी के honey trap होने की चर्चा आखिरकार बाहर आ गई। दोस्तों, फेसबुक पर jharkhand बीजेपी से जुड़े कुछ पुराने कार्यकर्ताओं के पोस्ट आ रहे थे, करीब हफ्ते दस दिन से आ रहे थे और उसमें इशारा किया जा रहा था कि एक नेताजी honey trap हो गए हैं। कुछ नेताओं के होटल और रिसोर्ट जाने की बात भी चर्चा में थी। उन्हीं नेताओं के फेसबुक पोस्ट पर चर्चा की जा रही थी कि कोई नेताजी ऐसे हैं जिनका कोई रिजॉर्ट और कोई होटल का फोटो आ गया है और कोई एक ऐसे नेताजी हैं जिनको honey trap कर लिया गया है और बहुत मोटी रकम देकर उन्होंने इस मामले को रफा दफा कराया है। सोशल मीडिया हैंडल पर दो लोग ऐसे थे जो इस बात को उठा रहे थे। मैं इनको काफ़ी दिनों से देख रहा था, लेकिन आज ये बातें सोशल मीडिया से बाहर निकल आई हैं और अब समाचार माध्यमों, खास करके डिजिटल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर आज शाम से ये खबरें चलने लगी हैं कि नेताजी हनी ट्रैप्ड हो गए। दोस्तों, अब ये नेताजी जो honey trap हुए हैं वो किस पार्टी के हैं, क्या रसूख रखते हैं, ये धीरे-धीरे लोगों के सामने आ जाएगा। चूँकि मामला संवेदनशील है इसलिए उनके बारे में ज़्यादा खुलासा करना उचित नहीं है। jharkhand में ये कोई पहला मामला नहीं है जब कोई नेताजी honey trap हुए हों या किसी का ऐसा कोई वीडियो होने की बात सामने आ रही हो। भाजपा के विधायक विरंची नारायण का एक ऐसा वीडियो सामने आया था और कुछ समय पहले jharkhand के एक मंत्री का भी एक ऐसा वीडियो सामने आया था। इन सब वीडियो पर जांच चल रही है कि असली थे या नकली थे, जानबूझकर बनाया गया था, छवि खराब करने के लिए बनाया गया था या सत्यता का भी कुछ इसमें अंश था। तो ये, ये मामला पुलिस में है, कानून अपना काम कर रहा है, जांच हो रही है। तो बताया जा रहा है कि ये जो नए नए honey trap हुए नेताजी हैं और दिल्ली के किसी होटल में उनका ये वीडियो बनाया गया है और वीडियो बनाने वाले ने उनको ब्लैकमेल किया और काफ़ी बड़ी रकम चुकाकर नेताजी ने उस ब्लैकमेलर से पीछा छुड़ाया था। तो अब वो नेताजी भी उस फोटो वीडियो को नहीं छापने, नहीं दिखाने के लिए मैनेजमेंट में जुटे हैं, जिन लोगों के पास ये वीडियो और फोटो है। और कुछ वैसे लोग जो उन नेताजी को एक्सपोज करना चाहते हैं, उनकी पार्टी को एक्सपोज करना चाहते हैं और चुनाव के आखिरी चरण में इसका फ़ायदा उठाना चाहते हैं, वो लोग भी लगे हैं उन लोगों के पीछे पड़े हैं कि फ़ोटो दे दो, वीडियो दे दो, बदले में चाहे जितनी रकम ले लो। और जिन नेताजी का वो वीडियो बताया जाता है वो भी किसी तरह से मामले को रफा दफा करने के लिए कोई भी कीमत चुकाने को तैयार हैं। मामला करीब तीन महीने पहले का बताया जा रहा है और बताया जाता है कि नेताजी नई दिल्ली में honey trap का शिकार हुए हैं। बहुत रसूखदार नेता हैं, जिस पार्टी में हैं फिलहाल वहां उनकी काफ़ी पूछ है, काफ़ी पकड़ है और वो अपनी पार्टी के एक बड़े नेता हैं और उनकी पार्टी के तरफ से भी उनको ये हिदायत दी गई है कि मामला पब्लिक में नहीं आना चाहिए, क्योंकि इससे उनके साथ साथ पार्टी की भी बहुत भारी फजीहत होगी। और दूसरे राजनीतिक दल के लोग जो हैं, जिनको इस मामले की भनक लग गई है, वे रांची से लेकर दिल्ली तक इस जुगाड़ में लगे हैं कि कोई वीडियो क्लिप उनके हाथ लग जाए, कोई फोटोग्राफ उनके हाथ लग जाए, ताकि इस मामले को हवा दी जा सके और इसे सनसनी बनाया जा सके, नेताजी को बदनाम किया जा सके, साथ साथ उनकी पार्टी को भी बदनाम किया जा सके। दोस्तों, ये बातें करीब छः सात दिन पहले से सोशल मीडिया पर तैर रही थी और जो लोग इस मुद्दे को सोशल मीडिया पे चला रहे थे उनके फेसबुक अकाउंट पर बहुत सारे पत्रकार भी जुड़े हुए थे जो इस मुद्दे को देख रहे थे। और जिन लोगों ने इस बात को संकेतों के रूप में उठाना शुरू किया था, उन्होंने मोहलत भी दी थी पिछले रविवार तक, यानी जो रविवार अभी गुजरा है उस रविवार तक की मोहलत दी थी और साथ में यह कहा था कि उसके बाद वे आर पार की लड़ाई लड़ेंगे। और कुछ और नेताओं के बारे में भी कहा गया था कि वे महिलाओं का नाजायज़ लाभ उठाते हैं, मनमानी करते हैं। और साथ साथ जिन नेताजी का आज honey trap होने की बात हो रही है उनके बारे में भी जानकारी दी गई थी। तो उनके सोशल मीडिया अकाउंट पर बहुत सारे पत्रकार भी थे जो इस मामले पर नज़र रखे हुए थे। लेकिन आज ये बातें डिजिटल माध्यमों पर आ गई हैं और इसकी पूरे राज्य में और यहाँ से लेकर दिल्ली तक इसकी बड़ी गंभीर चर्चा हो रही है। लोग मज़े लेकर एक दूसरे से पूछ रहे हैं कि आखिर वो नेताजी कौन है जो honey trap हो गए। बताया जाता है कि नेताजी अच्छे खासे उम्रदराज नेता हैं, पैसे वाले हैं, अपनी पार्टी में बहुत रसूख भी रखते हैं। और जो जानकारी सामने आई है उसके मुताबिक जिस युवती ने उन नेताजी का honey trap किया है, उन्होंने नेताजी को फ़ोटो और वीडियो दिखाकर इतना तनाव दे दिया है कि उनका बीपी और शुगर लेवल काफ़ी बढ़ गया है। ऐसे समय में जब चौथे चरण के चुनाव के लिए, जो कि भारत में आम चुनाव का सातवां चरण है, दुमका, गोड्डा और राजमहल की तीन सीटों पर चुनाव होना है। jharkhand में सभी पार्टियों के प्रमुख नेता वहां जमे हुए हैं। ऐसे में ये honey trap की बात सामने आ रही है जो उन नेताजी और उनकी पार्टी को काफ़ी टेंशन में डाल सकती है। तो ये कहा जा रहा है कि नेताजी ने उस लड़की का, उस युवती का मुंह बंद करने के लिए एक मोटी रकम भी चुकाई है, लेकिन वो लड़की, वो युवती कितने दिनों तक अपना मुंह बंद रख पाएगी या कितने दिनों तक वह छुपी रह पाएगी, यह भी एक समस्या है नेताजी के लिए। तो दोस्तों, अभी ये स्थिति है कि जैसे ये चर्चा बाहर आई है तो इस चर्चा के बाद रांची के पत्रकार, रांची के बड़े अधिकारी और राजनीतिक दलों के जितने नेता कार्यकर्ता हैं, सभी इसका सुराग लगाने में जुटे हैं कि आखिर वो नेताजी कौन हैं जो honey trap का शिकार हो गए हैं। तो jharkhand के इस आखिरी चरण के चुनावी माहौल को नेताजी के honey trap होने की चर्चा ने और गर्म कर दिया है। तो इस पर नज़र बनाए रखेंगे, धीरे धीरे कुछ और खुलासे होंगे। मुझे थोड़ी बहुत जानकारी है, लेकिन फ़िलहाल उसका खुलासा करना उचित नहीं है, क्योंकि जो लोग इस मामले को लेकर सोशल मीडिया पर पाँच सात दस दिनों से चला रहे थे मामला, उससे काफ़ी अंदाज़ा हो गया था कि आखिर ये नेताजी कौन हो सकते हैं। लेकिन आप भी अपनी बुद्धि लगाइए, थोड़ा सोशल मीडिया पर रिसर्च करिए, जैसे जैसे चीज़ें सामने आएंगी उसका खुलासा होता जाएगा। दोस्तों, आप तब तक अंदाज़ा लगाते रहिए कि नेताजी कौन हो सकते हैं, उनकी पार्टी कौन सी पार्टी हो सकती है, और अपनी प्रतिक्रिया ज़रूर दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। अगले वीडियो में मिलेंगे, तब तक इजाज़त दीजिए। धन्यवाद, नमस्कार।